दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए पहले एनालिसिस कर लेते हैं आज की अपनी intraday ट्रेड का और देखते हैं आज के जो दो स्टॉक बताए थे उन्होंने कैसा परफॉर्म किया। आज का हमारा पहला स्टॉक डीबीएल था, इसे बाय करना था 638 पर और अगर ये नीचे गिरता तो इसे शॉर्ट सेल करना था 631 पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस स्टॉक ने हाई मारा 621.8 का। तो इस तरह से इस स्टॉक में आपको बाय करने का मौका नहीं मिला होगा, किंतु आपको शॉर्ट सेल करने का मौका अवश्य ही मिला होगा, क्योंकि मैंने इसे शॉर्ट सेल करने के लिए बोला था 631 पर और आपका पहला टारगेट था 627 का और दूसरा टारगेट 622 का था। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस स्टॉक ने लो मारा 575.55 का। इस तरह से इस स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल के दोनों टारगेट को बहुत ही अच्छे से अचीव किया और उसके बाद भी काफ़ी नीचे तक गिरा। तो उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने इसमें अच्छा प्रॉफिट बुक किया होगा। आप देख लेते हैं आज का हमारा दूसरा स्टॉक कौन सा था। आज का दूसरा स्टॉक चोला फाइनेंस था। इसे बाय करना था छह सौ अड़सठ पर, लेकिन अगर इसे गिरता तो इसे शॉर्ट सेल करना था छह सौ सत्तावन पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था छह सौ तिरसठ पर और इसने हाई मारा छह सौ पैंसठ का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक में भी आपको बाय करने का मौका नहीं मिला होगा, क्योंकि इस स्टॉक ने हाई मारा छह सौ पैंसठ का और आपको बाय करना था छह सौ अड़सठ पर, लेकिन आपको शॉर्ट सेल करने का मौका अवश्य ही मिला होगा। मैंने इसे शॉर्ट सेल करने के लिए बोला था छह सौ सत्तावन पर और इस स्टॉक ने लो मारा 632 का। तो दोस्तों, इस तरह से इस स्टॉक ने भी अपने शॉर्ट सेल के दोनों टारगेट को बहुत ही अच्छे से अचीव किया और एक बहुत ही अच्छी ट्रेड साबित हुई। उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने प्रॉफिट बुक किया होगा। तो दोस्तों, इस तरह से दोनों स्टॉक ने अपने शॉर्ट सेल के दोनों टारगेट को अचीव किया और दोनों ने ही काफ़ी नीचे तक गिरा। तो उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने टाइम पर एंट्री ली होगी और टाइम पर एग्जिट मारा होगा। आइए अब देख लेते हैं कि कल के लिए किस स्टॉक को चुना है, यानी कि कल हम अपनी intraday की ट्रेड किस स्टॉक पर डालने वाले हैं। कल का स्टॉक है कैडिला हेल्थ केयर। इस स्टॉक में बहुत ही अच्छा पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है, तो आप कैडिला हेल्थ केयर को बाय कर सकते हैं चार सौ सत्तानवे पर। पहला टारगेट चार सौ निन्यानवे और दूसरा टारगेट 503 का। लेकिन अगर यही गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं चार सौ इक्यानवे पर और आपका पहला टारगेट चार सौ नवासी का, दूसरा टारगेट चार सौ छियासी का। और जैसा कि मैं आप सभी को अपने हर वीडियो में बताता हूं कि आप टारगेट टू के बाद भी वेट कर सकते हैं, टारगेट टू को स्टॉप लॉस में लगाकर। टारगेट टू को स्टॉप लॉस में लगाकर आप अगले टारगेट के लिए वेट कर सकते हैं और इस स्टॉक में आपका स्टॉप लॉस रहेगा पाँच पॉइंट का।
फाइव पॉइंट्स स्टॉप लॉस है। तो दोस्तों रूल्स को फॉलो करते हुए ट्रेड डालिए, जल्दबाजी मत करिए, पेशेंस के साथ ट्रेड डालिए। एक बार एंट्री ले लीजिए, टारगेट हिट हो या फिर स्टॉप लॉस हिट हो, तभी मार्केट से बाहर निकलिए। साढ़े नौ से पहले मार्केट में एंट्री लेने की कोशिश मत करिए, साढ़े नौ के आसपास मार्केट में एंट्री लीजिए, स्टॉप लॉस लगा कर रखिए और जैसे ही टारगेट अचीव होता है, अगर आप शेयर मार्केट में नए हैं और intraday अभी आपने नया नया शुरू किया है तो आप अपने दिमाग में ये चीज़ रख लीजिए कि आपको टारगेट वन बुक करके बाहर निकलना है। आप जैसे ही बाय करिए स्टॉक को, टारगेट वन लगा दीजिए और निश्चित तौर पर ही बहुत ही जल्दी आपका टारगेट वन अचीव हो जाएगा। आप सीखने पर फोकस करिए तो निश्चित तौर पर ही आप शेयर मार्केट से अच्छा पैसा कमा सकते हैं और लंबे समय तक बने रह सकते हैं। दोस्तों, आप कभी भी इस चीज़ को दिमाग में मत रखिए कि आप पाँच हज़ार निकालेंगे हर रोज़ का, दो हज़ार निकालेंगे, ढाई हज़ार हर रोज़ का निकालेंगे। मार्केट से जो मिले वो लेकर जाइए। ये मेरा सिद्धांत है, या फिर कहिए कि बहुत दिनों से मैं यही फॉलो करता चला आ रहा हूँ। हर रोज कमाइए, थोड़ा कमाइए और लगातार कमाइए। तो दोस्तों, कल फिर आप सभी से इसी समय पर मुलाकात होगी, लेकिन अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। कल फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।